नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
इस्कॉन ने शुक्रवार उनतीस सितंबर को भाजपा सांसद मेनका गांधी को सौ करोड़ रुपए का मानहानि नोटिस भेजा है। हाल ही में मेनका का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इसमें वह कह रही है कि इस्कॉन अपनी गौशाला की गायों को कसाईयों को बेचता है। भारत में इस समय सबसे बड़ा धोखेबाज इस्कॉन है। इस्कॉन के उपाध्यक्ष राधारमण दास ने कहा, इस्कॉन के खिलाफ लगाए गए आरोप पूरी तरह से निराधार हैं। हमने आरोप लगाने को लेकर मेनका गांधी को नोटिस भेजा है। मेनका के आरोपों से इस्कॉन के भक्त, समर्थक और शुभचिंतक बहुत दुखी हैं। मेनका के आरोप दुर्भावनापूर्ण हैं। पूर्व केंद्रीय मंत्री मेनका ने कहा था कि इस्कॉन में गौशालाएं स्थापित की, जिन्हें चलाने के लिए उन्हें सरकार की तरफ से अनगिनत फायदे मिलते हैं, उन्हें बड़ी जमीनें मिलती है। इसके बावजूद जो गाय दूध नहीं देती उन्हें वे कसाईयों के हवाले कर देते हैं। उनकी गौशालाओं में एक भी बछड़ा और एक भी सूखी गाय नहीं है। मेनका ने ये बातें एक यूट्यूबर को दिए इंटरव्यू में कही थी। महिला ने कहा, मैं आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में इस्कॉन की एक गौशाला में गई थी। गौशाला में एक भी गाय ऐसी नहीं मिली जो दूध न देती हो, न ही कोई बछड़ा मिला। इसका मतलब साफ है कि वे लोग इस्कॉन दूध न देने वाली गायों और बछड़ों को बेच देते हैं। मेनका गांधी ने कहा कि इस्कॉन गायों को कसाईयों को बेच रहा है, कोई और ऐसा नहीं करता है जितना वो करते हैं। वे सड़कों पर हरे राम हरे कृष्णा गाते हैं, फिर कहते हैं कि उनका पूरा जीवन दूध पर निर्भर है। शायद किसी ने भी कसाईयों को उतने मवेशी नहीं बेचे हैं जितने इस्कॉन ने बेचे। अगर ये लोग ऐसा कर सकते हैं तो और लोगों से क्या उम्मीद कर सकते हैं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।